कॉलेज खतम हो गया था दीपक अपने घर की ओर निकल गया था तभी अचानक से उसे उसके दोस्त ने रोक लिया और फिर दीपक के दोस्त ने उससे बोला कि कि अरे भाई याद है आज क्या स्पेशल है दीपक सोच में पढ़ गया और फिर पांस सेकंड सोचने के बाद दीपक ने पूछा कि क्या भाई क्या है आज जिसके जवाब में दीपक के दोस्त ने बताया कि अब भाई मेरा जनम दिन है यार मेरा बर्थडे यार तु कैसे चानता है ना लाइफ में किती प्रॉब्लम्स हैं यार भूल जाता हूं यार सॉरी और हैपी बर्थ दे जनम दिन मुबारक हो पार्टी वगरा दे रहें कि नहीं जिसके जवाब में दीपक के दोस्त ने कहा कि अरे हां भाई पार्टी क्यों नहीं दूंगा पार्टी देखना आजाई हो बहुत मज़े करने हैं आज दीपक ने हस्ते वे हां में सर हिलाया और फिर अपनी कार में बैठके घर की और चल दिया घर पहुंचने के बाद जब अपने घर में अंदर गुसा तो उसके पापा ने उससे पूछा और बताओ बेटा कैसा गया आज का दिन जिसके जवाब में दीपक ने मू लटका कर बोला कि ठीकी गया आपको क्या मतलब है हां आपको थोड़ी कोई लेना देना है मुससे मैं तो सिरिफ ऐसी हूँ फर्मालेटी की लिए रखा हुआ है मेरे को बस क्या सिरिफ बेटा है और जब दीपक के पापा ने यह बात सुनी तो फिर दीपक के पापा ने दीपक से कहा कि क्या हो गया है इतना उखड़ा उखड़ा क्यों है जवाब दे जिसके जवाब में द दीपक के पापा ने कहा कि सिरियसली नई कार अभी उसको एक साल हुआ है और कार अभी से खराब होने लगी तिरा दिमाग खराब है और जब दीपक ने ये बात सुनी तो दीपक ने खा कि ओ, come on dad, मुझे वो car नहीं चाहिए, मुझे कुई दूसरी महंगी car चाहिए लक्षरी अरे 30 लाग की car दिलवाई है भाई, कितना तिरे को और कितना तिरे को महला चाहिए, हाँ अरे 30 लाग की car दिलवाई है, और कितनी महंगी चाहिए तिरे को, हाँ लक्जरी कार वगरा चाहिए न, तो खुद कमाओ और खुद खरीदो मेरे समाने में न, मेरे को साइकल तक नसीब नहीं होती थी मैंने तुम्हें कॉलेज में कार लेके दी है और किसी लड़की के पास है तुम्हारे कॉलेज में कार दीपक ये सारी बाते सुनके काफी ज़्यादा गुस्से में आ गया और दीपक भी अपने पापा से बहस बाजी करने लगा और आखर में दीपक मुफ उलाकर अपने कमरे में चला गया धीरे धीरे वक्त बीता और शाम हो गई और फिर पाटी में जाने का टाइम हो गया दीपक अपनी कार को लेके अपने दोस्त के घर पहुचा और वहाँ उसने दिखा कि उसके दोस्त ने काफी अच्छी पाटी रखी थी डेकुरेशन और बाकी सब कुछ बहुत अच्छा था पाटी में लोग इंजॉई कर रहे थे पाटी में दीपक अपने दोस्त को ढूणने लगा और फिर उसे अपना दोस्त मिल गया वो अपने दोस्त से बाते करी रहा था तब ही दीपक के दोस्त ने दीपक से पूछा कि अरे आज मेरा जनम दिन है ये सिर्फ बच्च वाली पाटी करेगा या कोई खतरनाक भी बोतले मंगाई है बोल खोलू और जब दीपक नहीं बात सुनी तो दीपक ने कहा कि नहीं यार पीना वगेरा नहीं आदत पढ़ जाएगी यार फिर धिक्कत हो जाएगी जिसके जवाब में दीपक के दोस्त ने कहा कि अरे बाई कुछ नहीं होता मैं भी तो पीता हूँ कभी कभार मेरे को कौन सा आदत पढ़िये तुझे भी नहीं पढ़ेगी ट्राय कर एक बार दीपक ने मना कर दिया और फिर उसके दोस्त ने भी जादा फोर्स नहीं किया सुबा की हुई बहस से दीपक का मूड थोड़ा थोड़ा खराब था जिसे उसके दोस्त ने भाप लिया और फिर दीपक के दोस्त ने दीपक से पूछा कि अरे भाई बात क्या है मूड बड़ा खराब लग रहा है तेरा जिसके जवाब में दीपक ने सुबा हुई वहस के बारे में बताया और ये सुनकर दीपक के दोस्त ने कहा कि अबे भाई इतनी अच्छी कार है तेरे पास उसमें क्या खराब है जिसके जवाब में दीपक ने कहा कि अब भाई यार नई कार लेने का मन करता है उसमें मेरा गोमने का मन नहीं करता है यार कोई बढ़िया महंगी सी लक्षरी कार होना तब मज़ा है यार क्या ये नॉर्मल सी 30 लाख रुपेगी कार इसमें क्या मज़ा आएगा जिसके जवाब में दीपक के दोस्त ने दीपक से कहा कि हाँ भाई हाँ वक्त आने पे तू रोल्स रोस भी ले लेगा हाँ लेकिन अभी फिलाल थोड़ा तसली रख ले वरना तेरे पापा ना वो कार में छील लेंगे और फिर तू पैदाल इदर उदर गूमता फिरी हो जिसके जवाब में दीपक ने कहा कि बात तो सही कह रहा है अभी जैसे तैसे काम चला लेता हूँ जब मैं कमाऊंगा तब तो मैं महंगी से महंगी कार लोगा देखते ही देखते कि रात के साड़े ग्यारा बच के और फिर दीपक को लगजा कि अब घर चला ही ठीक रहेगा और जब दीपक अपने दोस्त के पास कि और अपने दोस्त से बोला की बाई यार मैं घर चलता हूं यार अब मुझे नहीं लगता कि अब मेरी जरूरत है पार्टी में तुम्हें इंजॉय करो तुम ड्रिंग वगरा करो और मैं घर चलता हूं जिसके जवाब में दीपक के दोस्त ने कह दिया ठीक है भाई यार जियान रखियो पना और जियान से जाई दीपक अपन की कार में कोई खराबी आ गए और खराबी एक ऐसी जगा पर आई थी जो जगा पूरी तरह से विरान थी और वहां पर धेर सारे पेड़ पौधे और जंगली एरिया था और जैसे ही दीपक की कार अपने आप रुक गए तो दीपक ने कार को कोशते वे कहा कि यह कैसी घटि लेकिन उसके समझ में कुछ भी नहीं आ रहा था उसने बार बार कार को चालू करने की कोशिश की लेकिन कार जो है वो स्टार्ट नहीं हो रही थी वो कार को फिर से चिक करने के लिए कार से बाहर निकला तब ही अचानक से उसे वहां पर कोई जंगली जानवरों की आवाज juicy सुनाई देने लगी और ये जंगली जानवर कोई और नहीं भेडिये थे भेडियों की आवास सुनकर दीबक डर गया और अपनी कार में बैठ क्या कार को स्टार्ट करने लगा लेकिन कार जो है वो स्टार्ट होने का नामी नहीं ले रही थी उसे लग रहा था कि वो अपने कार में सेफ है लेकिन तभी अचानक से वहाँ पर काफी भारी कदमों की आवाजे सुनाई देने लगी जैसे कोई भारी भरकंग राक्षस वहाँ पर आ रहा हो दीपक ने अपने आसपास देखा तो अंधेरे में कई सारी आँखें चमक रहे थी और तभी उस अंधेरे जंगल से एक आठ फुट का भेड़ी अमानव निकला और उसने कार पे हमला कर दिया उसके हमले इतने जादा तांकतवर थे की कार को काफ़ी नुकसान पहुंचा रहे थी और दीपक बार बार कार को स्टार्ट करने की कोशिश कर रहा था और एक बार कार स्टार्ट हो गई दीपक ने पूरी रफ्तार के साथ कार को वहां से भगाया लेकिन उस मानव भेडिये के वार से कार में काफी ज़ादा खराबी आ गए थी जिसकी वज़े से दीपक के कंट्रोल में कार नहीं आ पा रही थी और वही हुआ जिसका डर था एक काफी खतरनाक एक्सिडेट टक्कर होते ही दीपक भी होश हो गया और उसे चारों तरफ सरे भेडियों की आवाजे सुनाई देने लगी सुभा के वक्त दीपक की आँखे खुली और जब उसकी आँखे खुली तो उसने देखा कि वो एक पुराने से टूटे फूटे घर में है और उसके पैर में पट्टी बंद रखी है वो उठने की कोशिश करने लगा लेकिन उसके पूरे शरीर में काफी जादा दर्दोरा था जिसकी वज़े से वो जादा हिल नहीं पा रहा था वो काफी जादा है कहां पर वो ये जानना चाहता था कि वो कहां पर है उस घर में एक खिड़की थी दीपक ने उस घर की खिड़की के बाहर देखा तो हर तरफ सिर्फ जंगली जंगल था दीपक काफी जादा हैरान था कि वो कहां पहुँच गया है तब ही वहां किसी के कदमों की आवाजे आने लगी और दीपक चुकन ना हो गया वो काफी जादा दर्द में था और हिल भी ठीक से नहीं पा रहा था लेकिन उसे अजीब अजीब सा लग रहा था तब ही उस घर में एक लड़की आई दीपक ने जब उस लड़की को देखा तो उस लड़की से कहा कि मैं यहां क्या कर रहा हूँ जब उस लड़की ने सारी बाते सुनी तो उस लड़की ने बताए कि तुम मुझे जंगल के बाहर वाले रोड पर मिले तुम्हारे सर से खून निकल रहा था और तुम जखमी भी काफी थे इसलिए मैं तुम्हें अपने साथ अपने घर में ले आई दीपक ने जब ये बात सुनी तो दीपक ने कहा कि तुम्हारे अंदर दिमाग नहीं है मुझे वहाँ से यहां लगके आने से अच्छा तुम एम्बुलन्स में कॉल कर लेती खेर मुझे फोन दो मुझे फोन दो मैं कॉल करता हूँ मैं मदद पुलाता हूँ जिसके जवाब में उस लड़की ने कहा कि उसके पास फोन नहीं है और ये सुनकर दीपक हैरान हो दीपक ने कहा कि तुम्हारे पॉस फोन नहीं है सिरिजली आज की टाइम में किसी으면 बच्चे बच्चे के पास फोन होता है तुम्हारे पास फोन नहीं है जिसके जवाब में उस लड़की ने नामे सर हिलाया दीपक ये सुनकर और भी ज़्यादा परिशान हो गया और दीपक ने उस लड़की से कहा कि अरे कोई तो रास्ता होगा मैं अपने घर कैसे जाओंगा जिसके जवाब में उस लड़की ने कहा कि अपनी हालत देखो तुम्हें अभी बहुत चोट लगी है कुछ दिनों में जब तुम ठीक हो जाओगे तो चले जाना अपने घर फिलाल ज़ादा हिलने डुलने की ज़रोद नहीं है जितना ही लोगे उतना दर्द होगा जिसके जवाब में दीपक ने कहा कि तुम कोई डॉक्टर हो क्या? जो तुम मेरा इलाज कर पाओगी? जिसके जवाब में उस लड़की ने कहा कि उसके पापा एक वेध है और वो आयरुवेधिक तरीके से लोगों का इलाज करते है और अपने पापा की तरह उसको भी आयरुवेध की कावी अच्छी जानकारी है और फिर उस लड़की ने दीपक से पूछा कि तुम्हारा एक्सिडेंट कैसे हुआ? जिसके जवाब में दीपक ने बताया की रासथे में मेरी कार खराब हुए थी और मैं कार को बार बर स्टार्ट करने की कोशिश कर रहा था लेकिन वहाँ बेड़ियों के आवाज आने लगी और बेड़ियों के आवाज आना तो फिर भी ठीक था वहाँ एक बेड़ियों का जुन्डा गया उनसे मुझे कुछ खास खत्रा नहीं था क्योंकि मैं अपनी कार में था लेकिन वहाँ पर एक आठ फूट का एक तानव सा दिखने वाला एक बेड़िया मानव आ गया और उसने मेरी कार पे काफी स्वर्दार हमले किये मेरी कार को काफी सब्दा नुकसान पहुचा और जब मैं उसे वहाँ से लेके निकला तो बैलंस खो दिया और टक्कर हो गई और जब उस लड़की ने बात सुनी तो उस लड़की के आँखों में आसु आ गए और तीपक ने उस लड़की से पूछा अब तुम्हारी आँखों में क्यों आसु आ है हमला तो मेरे उपर हुआ था और तुम्ही जंगल में रहती हो तुम्हारे उपर चानवर हमला नहीं करते उस लड़की ने बताए कि उसके भाई की भी मौत भेडियों के हमले में हुई थी और दीपक ने फिर उस लड़की से उसके पिता के बार में पूछा और उस लड़की ने बताए कि उसके पिता गाउं गाउं में जाकर आरवेद का परचार करते हैं और वो अकेली इस जंगल में रहती है जब दीपक ने ये बात सुनी तो उसका मूँ खुला का खुला रह गया दीपक ने कहा कि तुम्ही इस जंगल में अकेले केस रहती हो तुम्ही डर नहीं लगता और तुम खाती पीती क्या हो जिसके जवाब में उस लड़की ने उसे बताया कि वो फलो को खाती है और महिन्य में एक बार शहर जाकर वहां से राशन लेकर आती है दीपक ये सब सुनके हैरान हो गया कि आज के वक्त में भी कोई ऐसी जिंदगी जी रहा है धीरे धीरे शाम हो गई और शाम से रात हो गई वो लड़की दीपक के लिए खाना लेकर आई और दीपक ने जब खाना देखा तो खाना एकदम साधारणसा था दीपक ने जब उस खाने को देखा तो उस लड़की से कहा कि अरे और कुछ नहीं है कि खाने को ये तो बहुत सिंबल से खाना है चलो ठीक है, कोई बात ने, मैं खाता हूँ दीपक ये कहकर खाना खाने लगा और उसने उस लड़की को देखा तो वो लड़की कोने में चुपचाप से बैठी हुई थी और दीपक ने उस लड़की से कहा कि तुम खाना कब खाओगी? तुम भी खाना खालो? जिसके जवाब में उस लड़की ने नामे सरहिलाया और दीपक ने खाना ख़तम कर दिया दीपक थोड़ा बहुत अच्छा मैसूस कर रहा था और जैसे तैसे वो खड़ा हुआ और अपनी जूटी प्लेट को कोने में रखने जा रहा था तो उसकी नजर खाने के बरतनों पे पड़ी दीपक ने देखा कि और खाना था ही नहीं दीपक ने उस लड़की की तरफ देखा और उससे पुछा कि सच में भूख नहीं थी या और खाना था ही नहीं गर में और फिर उस लड़की की आखों में आसु आ गए और उसने कहा कि नहीं खाना बहुत है बस मेरा मन नहीं था खाने को दीपक को पता चलिया कि ये लड़की जूट बोल रही उस लड़की के इलाद से दीपक काफी जल्दी ठीक हो रहा था और जब एक रात दीपक सो रहा था तो बार से भेडियों की आवासे आने लगी और वही भारी भारी कदमों की आवाजे जो दीपक ने पहले भी सुनी थी उस वक्त भी आने लगी दीपक ने उस लड़की को उठाय और उस लड़की से कहा कि वो यहां भी आ गए वो भेडिये यहां भी आ गए जिसके जवाब में उस लड़की ने कहा कि वो घर के अंदर सुरक्षित है वो भेडिये कुछ भी नहीं कर पाएंगी और जब दीपक ने ये बात सुनी तो दीपक ने कहा कि अरे वो साधारें बेड़ी है तो कुछ नहीं कर पाएंगे लेकिन वो बेड़ी अमानव तो है जिसके जवाब में उस लड़की ने कहा कि कोई बेड़ी हमला नहीं करेगा तुम बस सो जा, दीपक सो गया, और सच में किसी भीडिये ने हमला नहीं किया, धीरे धीरे दिन भीते और दीपक ठीक होने लगा, उसके जखम बरने लगे, लेकिन दीपक के शरीर पे काफी ज़्यादा बाल आ रहे थे, उसके शरीर में काफी ज़्यादा चेंजिस आ रखे दीपक को अपने शरीर में ऐसे बदलाव काफी ज़्यादा जीब लग रहे थे, कभी वो बाल अपने आप उसके शरीर पे उग जाते, कभी अपने आप ही गायब हो जाते, दीपक को ये बाते काफी ज़्यादा परिशान कर रही थी, और फिर उसने उस लड़की से पूछा कहीं ये सब तुमारी दवाईयों की वज़़से तो नहीं हो रहा, जिसके जवाब में उस लड़की ने नामें सरहलाया, लगता है तुमारे शरीर पे कहीं पर बेडियों ने पंजा मारा है, मैंने तो देख लिया था, जहां-जहां चकंते मैंने दवाई लगाती थी, जब तुम बिना पूरे इलाज के गए तो मुसीबत हो सकती है, और फिर दीपक वही पर रुक गया, रात होई, रात के वक्ते दीपक को टॉलेट लगी, और वो टॉलेट करने के लिए घर के बाहर एक जाड़ी के पास चला गया, और वही दीपक की बहुत बड़ी कलती थी, क्य काफी तेज तेज आवाज सुनाई देने लगी, उस लड़की की भी आँखे खुली, तो वो भागती भी घर के बाहर गई, तो उसने देखा कि दीपक को उस बेड़ी मानव ने अपने एक हाथ से आसमान में उठा रखा था, और वो बेड़ी आमानव दीपक की जान अपने एक पन्जए के हमले से लेने ही वाला था, उस से पहले दीपक काफी जौर उसे चिलाने लगा, जैसे उसकी जान निकलने वाली है, उस बेड़ी ने दीपक पे ज़सादा हमला नहीं किया था, लेकिन वो फिर भी चिला रहा था, और चिलाते चिलाते उसका रूप बदलने लगा उसके जो शरीर के बाल थी वो तेजी से बढ़ने लगी और वो धीरे धीरे करके एक फेड़ी मानव में तब तील हो गिया और दीपक ने उस दूसरे फेड़ी मानव पे एक सोर दार वार किया जिसकी वज़े से वो फेड़िया मानव दूर चाके गिरा दीपक ने अपनी हालत देखी तो उसे यकीन नहीं हो रहा था कि आखिर ये क्या हो रहा है दीपक भी अब एक फेड़िया मानव बन गया था उस बेड़िया मानव में और दीपक में काफी भयंकर लड़ाई हुई काफी देर लड़ाई होने के बाद आखिरकार दीपक ने उस बेड़िया मानव पर काबू पाल लिया और दीपक उस बेड़िया मानव को चांद से मारने ही वाला था तब ही ओ लड़की दीपक के सामने रोने लगी और उस लड़की ने दीपक से उस बेड़िया मानव को छोड़ देने की मिन्नत ने करने लगी दीपक ने उस लड़की से पूछा तुम्हारा दिमाग खराब है, अगर मैं इसे नहीं मारूँगा, तो ये मुझे मारतेगा, जिसके जवाब में उस लड़की ने कहा कि, वो तुम्हें नुकसान नहीं पहुचाएगा, उसे छोड़ दो, उस लड़की के कहने पर तीपक ने उस भेडिये मानव को छोड़ दिय और वो लड़की रोते हुए उस भेडिये मानव के पास गई, और फिर उस लड़की ने कहा कि, भाईया आप क्यूं ऐसे काम करते हैं, आपको देखो ने कितनी चोट लगी, ये सुनकर दीपक हैरान हो गया, और दीपक ने कहा कि, भाईया, ये भेडिये मानव तुम्हारा भाईया है, जिसके जवाब में उस लड़की ने रोते हुए हां में सर हिलाया, और उस लड़की ने बताया कि, जैसे तुम्हे भेडियों ने घायल किया था और तुम भेडिये मानव बन गया, वैसे मेरे भाई को भी भेडियों ने हमला करके घायल कर दिया था, और वो भी एक भेडिया मानव बन गया लड़ाई में उस भेडिया मानव को काफी जादा चोट लगी थी और उसके शरीर से खून बहरा था और धीरे धीरे वो अपने इंसानी रूप में आ गया दीपक भी लड़ाई में काफी जादा गहल हो गया था और वो भी इंसानी रूप में आ ग में जिसके जवाब में उस लड़की के भाई ने कहा कि माफ करना दोस्त वो हरकते मैं नहीं कर रहा था जब से मैं भीडिया मानव बना हूँ उस भीडियी का कंट्रोल मुझे खुद से ज़ादा है उसकी ताकते मुझे पागल कर देती है और मुझे समझी नहीं आता कि मैं खुद क्या कर रहा हूँ तब ही मैं अपनी बेहन के साथ नहीं रहता जंगलों में बटकता रहता हूँ तुम अभी नहीं समझोगे अब तुम भी भीडिया मानव बन गया हो और उसकी ताकते तुमें भी धीरे धीरे पागल करने लगेंगी जिसके जवा में दीपक ने कहा कि ओ कम आन मुझे कोई कंट्रोल नहीं कर सकता और मैं जान भूच के नहीं बना भीडिया मानव तुमने मुझे बनाया और जो भी होगा मैं देख लूँगा दीपक अप पूरी तरह से ठीक हो गया था और उसने अप घर जाने का फैसला कर लिया था दीपक वहाँ से घर की ओर जा रहा था तब ही उस लड़की ने दीपक को रोका और दीपक से कहा कि मुझे माफी माँझनी है तुमसे जिसके जवाब में दीपक ने कहा कि माफी? अरे तुमने मेरी जान बचाई है किस बाप की माफी माँझनी है तुम्हे? जिसके जवाब में उस लड़की ने कहा कि उसने छूट बोला था और दीपक ने पूछा कैसा जूट और फिर उस लड़की ने बताया कि वो काफी दिनوں से छूट बोल रही थी वो जो बात बोल रही थी कि तुमें इलाज की अभी जरूरत है इलाज पूरा नहीं हुआ है वो एक छूग था क्योंकि वो लड़की चाहती ही नहीं थी कि दीपक वहां से चाहे और जब दीपक ने बात सुनी तो दीपक ने कहा कि ये जुट मुझे पसंद आया खेर अब तो मैं जा रहा हूँ हुँँ खुश रहना अपने भाई के साथ दीपक वहां से जाने लगा तब उसने आखरी बार भाई कहने के लिए पीछे मुड के देखा तो उसने देखा कि वो लड़की रो रही थी उसकी आँखों से आसु बा रहे थे और फिर दीपक ने कहा कि अब इन आसुओं को मैं क्या समचू हाँ जिन्दीगी पर मेरे साथ रहना चाहती हो जिसके जवाब में उस लड़की ने रोते वे हां कहा और फिर दीपक ने कहा कि अपने भाई से तब पूछ लो कहीं रात में मुझे कच्चा चबा जाए और फिर उस लड़की के भाई ने कहा कि मुझे कोई अतराज नहीं है तुम बहुत दिल के अच्छे इंसान हो तुम चाहते तो उसी रात मुझे मार सकते थे लेकिन मेरी बेहन के कहने पर तुमने मुझे नहीं मारा पता चलता है कि तुम कितने अच्छे हो मुझे इस रिष्टे से कोई अतराज नहीं है तो फिर दीबग ने कहा कि तो मेरी बात सुनो हम तीनों यहां से चलते हैं ठीक है? मेरे दिमाग में एक बिसनस है जीजा साला दोनों मिलकर चलाएंगी दोनों करोड़ पती बनेंगी क्या कहते हो? चलो चलते हैं तीनों चलते हैं इस जंगल की जिंदगी को अब छोड़ दो अब बाहर की जिंदगी भी देखो ये बात सुनके वो लड़की और उसका बाई हसने लगे और दीबग और वो दोनों उस जंगल को छोड़कर हमेशा के लिए अपनी जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए शहर की तरफ बढ़ गए मार्क तकरीबन एक महीने की छुट्टी बिताने के बाद अपनी ट्यूटी पर वापस आया था वो अपने पुराने साथियों से मिलकर काफी ज़्यादा खुश था तभी अचानक से वहां मिलेटरी कैप में एक अनाउस्मेंट हुई जिसमें बताया गया कि एक जरूरी मीटिंग कुछ ही देर में होने वाली है मार्क अपने कई साथियों के साथ उसे मीटिंग में पहुचा और वहां एक जनरल ने बताया कि शोल्जर्स हमारे जो एक जनरल थे वो एक उपरेशन के लिए एक फोर्स को लेकर जंगलों में गय थे लेकिन काफी दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि वो लापता हो गए है वो ही नहीं पूरी फोर्स लापता होगी है वो कहां गए किसी को कुछ भी पता नहीं चल रहा है और उन्हें ढूनने के लिए मैं चाता हूँ कि वहां पर एक फोर्स जाए तो मैं उमीद करता हूँ आप सभी शोल्जर्स समझ गये होंगे तो अपने अपने हाथ खड़े करिये जो की इस ऑपरेशन में जाना चाता है जब मार्क ने ये सारी बाते सुनी तो उसे बता लगा कि जो उसके फेवरिट जो जनरल है वो इस ऑपरेशन में कहते और वो उस ऑपरेशन से वापस नहीं लोटे वही नहीं पुरी फोर्स वहाँ गाइब हो गई है और वो कहां गई है किसी को कुछ पता नहीं और जब मार्क को ये पता चला तो उसने अपने हाथ को खड़ा किया और काफी शोल्जर्स ने अपने हाथ को खड़ा किया और फिर वो सारे शोल्जर सलेगों के और वहाँ जो मीटिंग में जो जनरल था उसने कहा कि मैं काफी खुश हूँ कि आप में से इतने लोग वहाँ जाने के लिए तैयार है यह उपरेशन बहुत ही खतरनाक है नमीद करता हूँ आप सभी उन खतरों का सामना कर पाएंगे वो जो जन्गल है वहाँ पर कई सारे जन्गली जानवर पाय जाते हैं और वहाँ खतरों की कोई कमी नहीं है मैं आप सभी को आप जितने भी शोल्जर सो उस ऑपरिशन में जा रहे हैं हमारे जनरल को लेने के लिए मैं आप सभी को पादुने खतियार मोहिया कराऊंगा और मैं उमीद करता हूँ कि आप हमें निराश नहीं करेंगे और हमारे जनरल को ले कर आएंगे तो अभी से तयारी कर लीजे कल सुबा आप उस जंगल में जा रहे हैं सारे शोल्जर्स तयार होने लगे अपने समान को पैक करने लगे और फिर तभी अचानक से फैसला लिया गया की सुबा नहीं राद के दो ही बजे उस जंगल में जाया जायेगा सारे शोल्जर्स लगबग तयारी थे सबने पैकिंग वगेरा कर ली थी तो सारे शोल्जर्स निकलने के लिए तैयार हो गए उन सबको एक प्लेन में बठाया किया और उस जंगल के ऊपर उस प्लेन को ले जाया किया और वहां से सारे शोल्जर एरड्रॉप हो गए सारे शोल्जर पैरशूट के जरिये उस जंगल में उतरे और आसपास के महौल का मौाइना लेने लगे। हर तरफ सिर्फ अन्धेरा था और जंगल दिखने में काफी जादा ड्रामना था जो की होता ही है लपा। दिन के वक्त जितना जंगल खूब सूरत दिखाई देता है रात में उतना ही जादा ड्रामना हो जाता है। और इस बात कालूबाव वो सारे फोजी अच्छी तरह से कर रहे थे वो सारे धीरे-धीरे कदम बढ़ाकर वहाँ पर घूम रहे थे उन्हें कुछ भी पता नहीं था कि इतने बड़े जंगल में उनके जो जनरल है वो कहां गये है उन्हें बताया गया था कि वो सारे जो फोजी और जनरल हैं वो एक आपरेशन के तहट उस जंगल के सेंटर में गय थे और जो मार्क था और जो उसके साथ ही थे उन्हें भी एक मैप दिया गया था जिसके हिसाब से चलते हुए वो रात के वक्त उस जंगल के बीचो बीच पहुँच रहे थे तब ही अचानक से वहां किसी के भोने की आहट उन्छोलजर्स को सुनाई दी और जब उन्होंने आसपास देखा तो कहीं पर कुछ भी नहीं था लेकिन तब ही अचानक से वहां किसी के गुराने की आवास आई और ये आवास किसी और की नहीं बलकि एक शेर की थी जब शेर की आवास सबने सुनी तो सबने अपनी पॉजिशन्स को ले रिया और जहां जहां से शेर के हमला करने का चांस था वहाँ वहाँ अपने एम को सेट कर लिया शेर की गुरानी की आवाज सुनाई दे रही थी और उन सब को पदा था कि अगर उन शोलजर्स की नजर इदर से उदर हटी तो वो शेर न जाने कितने फौजीयों की जान ले लेगा सब अपने अपने एम को सेट करके बैठे थे तब ही वही डर सच हो गया और शेर ने हमला कर दिया शेर काफी जादा फूर्तिला और ताकतवर था लेकिन आदूनिक हतियारों के सामने कहा टिकने वाला था ना चाते वे भी उन शोल्जर्स को गोलिया चलानी पड़ी उस शेर को कोई गोली तो नहीं लगी लेकिन आवाज से वो काफी जादा डर गए और वहां से भाग गया और जब वो वहां से भाग गया तो सारे शोल्जर्स ने चैन की सांस ली और वो अपने रास्ते की तरफ आगे बढ़ने लगी और जब वो आगे बढ़ रहे थे तब ही अचानक से उन्हें जमीन पर बंदूक मिली जो की काफी हाई टेक एडवांस थी और जब मार्क ने उस बंदूक को देखा तो उसे पता चला कि बंदूक और किसी की नहीं उसी की फौज की है इसका मतलब जो पहले जो टीम आई थी वो यहीं कहीं गैब हो गई है उनके हतियार यहीं पर है इसका मतलब वो भी यहीं होने चाहिए उसने उस गन को ठालिया और हमने साथ रख लिया वो काफी देड़ तक गोमते रहे और उन्हें कई सारे हतियार मिले और वो सब अपना-पना दिमाग लाने लगे लेकिन तभी मार्क ने कहा जो आमसे पहले टीम आई थी उसके पास आदो ने खतियार थे इसका मतलब को जंगली जानवर तो उनने नहीं मार सकता तो क्या है ऐसा यहां पर तभी एक फौची मार्कों को टोकते वे बोला तो मैं कैस इतने जो हमारे ताकतवर फौजी थे वो सर्वाइव तो करी सकते हैं यहां पर हराम से को जंगली जानवर तो उनने मार नहीं सकता ऐसी कोई तो चीज होगी यहां अगर वो खो गए हैं तो अभी तक तो मिल जाने चाहिए हमने जंगल में चप्पा चप्पा च्छान मारा ह क्योंकि हर फौजी जब पस जाता है कहीं पे तो वो मदद के निशान बना कर जाता है लेकिन यहां ऐसी कोई भी चीज नहीं इसका मतलब तो या तो वो मारे गए हैं या फिर वो किसी बड़ी मुसीबत में है सारे फौजियों का मों बन था तभी अचानक से मार्क ने कहा कि हमारे पास वक्त नहीं चलो फिर से ढोड़ते इस बार कही ना कहीं तो कुछ ना कुछ तो सुराग मिले गए सारे फौजी खड़े हो गए और खोमने लगे और इधर उधर सर्चिंग करते हुए एक फौजी को पेड़ पे लटकी हुई एक लाश मिली जिसी देखकर उसने बाकी फौजीयों को बुलाए जब सारे फौजी वहाँ पर आए तो उस लाश को देखकर सबकी आँखे बाहर सी आ गई क्योंकि वो लाश और किसी की नहीं उन्ही के फौज की एक फौजी की थी जिसे काफी बुरी मौद मारा के था सारे फौजीयों ने उस फौजी की लाश को उतारा और उसे शरदांजली दी और फिर उसे वापस मिलेटरी कैम भेजने का फैसला किया गिया मदद बुलाकर उस जवान की लाश को मारक और उसके साथियों ने वापस मिलिटरी कैम के लिए भीज दिया और फिर वापस से अपने फौजीयों को ढूणने लगे उस फौजी की लाश को देखकर यतना तो पता चल गया था कि यहाँ पर कोई बहुत खुंखार सी चीज है जिसने फौजी को इतनी बुरी मौत मारा है कोई जानवर तो ऐसा कर सकता है लेकिन वो लाश को पेड़ पे नहीं लटका सकता वो सब सरचिंग कर रहे थे तब ही अचानक से किसी के गुर्रानी की आवास आई सारे फौजी वापस से तयार हो गए लेकिन इस पार खत्रा बड़ा था क्योंकि एक नहीं कई सारे दुश्मान आये थे और वो दुश्मान खोंखार होने के साथ साथ आदम खोर भी थे वहाँ पर एक पूरा भेडियों का जुंड था जो कि जब शोल्जर्स ने आज़ पास देखा तो कई सारे भेडियों ने उन्हें घेर रखा था और सारे भेडियों की आखें चमक रही थी अंधेरे में सारे शोल्जर्स ने अपने एम को पॉइंट कर लिया और भेडिये उन पर हमला करे उससे पहले ही वहाँ पर अंदातुन गोलियां चली जिसमें कई सारे भेडिये घायल हो गए और कई वहाँ से भाग गए शोल्जर्स ने चैन की सांस ले उन भेडियों को भगाने के बाद लेकिन खत्रा भी टला नहीं था उन्हें एक बड़े से पेड़ पे से एक आवाज आई उस पेड़ पे कुछ था और वो पेड़ अपने आप हिलने लगा जिसे देखकर सारे फौजियों ने वहाँ पर एम को टार्गेट कर दिया और तभी उस पेड़ से एक आठ फुट का भेडिया मानव कूदा भेडिया मानव कूदा जो की इतना जादा भायान था देखने में कि पूछो इम्ब उन सारे फौजियों ने उस भेडिया मानव पे इतनी गोलिया चलाई कि वो भेडिया मानव जबीन पर गिर किया वो गायल तो हो गया था लेकिन अभी भी बहुत जादा खतरनाक था वो गायल तो हो गया था लेकिन तभी अचानक से उसने वहाँ एक हाउल किया और कम से कम पाँच भेडिये वहाँ आ गये और वो पाँच भेडिये आम नहीं थे सब के सब भेडिया मानव थे और सब ने फौजीयों को घेर लिया और फिर शुरू हुई पाँच भेडिया मानव और बहादुर फौजीयों के बीच उन सब में काफी खतरनाक लड़ाई हुई गोलिया इतनी चली कि पूछो ही मत गोलिया चलने की आवास से सारे जानवर जितने भी थे जंगल में सब इदर से उदर भागने लगे गोली चलने की आवास से पूरा जंगल गूज उठा हर जगा सिर्फ तबहाई मच रही थी सारे फौजी कवर लेगर उन बेडियों पर गोलिया चला रहे थे लेकिन वो बेडिये काफी जादा खतरनाक और वायानक थे उन्होंने कई सारे फौजीयों को घायल कर दिया और जब फौजी क एक्सप्लोजन की वज़े से थोड़ी देर के लिए शान्त हो गए और सारे फौजी वहाँ से थोड़ी देर के लिए भाग कर जो फौजी गायल थे उनकी हालत खराब होई जा रही थी वो जो भेडिये थे वो एक्सप्लोजन की वज़े से कुछ देर के लिए शान्त हो और वो सारे शोल्जर्स को मार कर बदला लेना चाहते थे सारे शोल्जर्स एक अंधेरी सी जगा पर छुपे हुए थे और अपने जो गाहल सैनिक थे उनकी मदद कर रहे थे और जो बाकी के जो शोल्जर्स थे वो खड़े थे निगरानी कर रहे थे कि वो भेडिये वापस ना सब के हाथों में बंदूख थी लेकिन गोलिय काफी जादा चली थी जिसकी वजह से गोलियों की कमी आ गए थी और यह सबसे जादा भात थी क्योंकि कि अगर गोलियां खतम हो गई तो फिर हाथों से लड़ना नामम्किन सा हो जाएगा क्योंकि वो भेडिये मानव काफी जाधा ताकत को केरी करते हैं और वो असानी से शोल्जर्स को मार सकते हैं मार्क काफी जाधा सोच में पढ़ गया था कि आखिर क्या किया जाए तब ही अचानक से सारे शोल्जर्स को किसी के कराने की दर्द से कराने की आवाज सुनाई थी और जब शोल्जर्स ने वहाँ देखा तो उन्होंने जो देखा उसे देखकर वो सारे हैरान हो गए उन्होंने देखा कि जिस जनरल को वो ढोड़ने के लिए वहाँ कहे थे वो जनरल घायल हालत में उस अंधेरी कोने में पड़ा हुआ था और दर्द से करा रहा था जब सारे शोल्जर्स ने उन्हें देखा तो सब के दिल में खुशी तो काफी जादा खाबर आगे उन्होंने अपने कमांडरे से कहा कि आपकी आहलत किस ने की जिसके जवाब में उस कमांडर ने जवाब दिया इस जंगल में आम जानवरों के अलावा भी कई सारे जानवर हैं बेड़ी ये मानव घूम रहे हैं इस जंगल में मैं एक ऑपरेशन क अकेल लिया आया था इदर लेकिन उन आदमको और भेडियों ने पुरी फोर्स को मार दिया और मैं अकेला यहां पर गाहिल पड़ा हुआ हूँ मार्क के पास कोई दूसरा रास्ता नहीं था मार्क ने जो कमांड सेंटर था वहां से कॉंटेक्ट करने की कोशिश की और वहां पर एक एरोप्लेन मंगवाया एरोप्लेन आने में काफी ज़्यादा टाइम लग रहा था तक्रीबन चार से पांच घंटे लगी जाते तब तक सारे फौजीयों को सर्वाइव करना था कई फौजी घायल पड़े हुए थे वो लड़ नहीं सकते थे और जो लड़ सकते थे उनकी पास गोलियों की कमी थी खत्रा कई जादा था और उससे भी खतरनाग वो भेडिये थे और वही हुआ जिसका डर था चारो तरफ वापस से भेडियों का अतंक शुरू हो गया और वो भेडिये मानव आगे वापस से शोल्जर्स से बतला लेने के लिए सारे भेडिये मानव को देखकर सारे शोल्जर्स ने अपनी गंस को उठा लिया और गायल सैनिकों को प्रोटेक्ट करने के लिए उनके चारो तरफ घेरा बना लिया सारे शोल्जर्स एक हिक करके हर भेडिये मानव को कूली से भोलने लगे लेकिन वो भेड़ी मानव भी काफी जादा खतरनाक थे उन्होंने कई सारे और शोल्टर्स को घायल कर दिया लेकिन खतरनाक वक्त तो तब शुरू हुआ जब जो घायल सैनिक थे वो भी धीरे धीरे करके भेड़िया बनने लगी और जब शोल्टर्स को पता लगा कि वो भी भेड़िया मानव बन जाएंगे तो उन्होंने अपने आपको गोली मार ली और ये सब देखकर मार काफी जादा खाब राके वो मना कर रहा था अपने फौजियों को अपने आपको गोली मारने के लिए लेकिन वो सब नहीं मान रहे थे क्योंकि उन्हें पता था कि अगर वो खुद को नहीं मारेंगे तो वो भेड़िया बनने के बाद अपने ही लोकों को मार देंगे सब ने अपने आपको कोली मार ली जो जो भेड़िये जो जो फौजी वहां घायल हुए थे और लड़ाई चलती रही कई फौजी मारे गए और आखर में वही हुआ जो बागी घायल फौजीयों के साथ हुआ था वो जो आखरी का कमांडर था जिसे बचाने के लिए सारे फौजी आए थे वो भी भेड़िया मानव बनने लगा और उस कमांडर ने भी खुद को कोली मार ली गिंती के अब सिर्फ तीन फौजी बचे लेना था और उन तीनोंने काफी लंबे समय तक लडाई करी और फिर उनके पास जब कोई रास्ता नहीं बचा तो उन तीनोंने ग्रिनेट्स को निकाला और उन ग्रिनेट्स zijn की पिन को केच कर उन भेडियों के उपर भेक दिया जिसकी वज़े से काफी बड़ा इलूजिन में वो शोल्जर्स भी काफी जादा घायल हो गए थे और वो भेडिये मान अफ सुन पड़ गए थे उन घायल फौजियों ने जैसे तैसे करके उन भेडियों को सुन ने तो कर दिया था लेकिन ये नहीं पदा था कि वो कब तक शांत रहेंगे उतने में ही वहाँ पर प्लेन आगे हैं और प्लेन से कुछ फौजी उत्रे जिन्होंने नीचे की हालत देखी तो सबकी रूह काम गई वह जो पूरा इलाका था वो पूरा खून से सना हुआ था हर जगा सिर्फ खून खून था कहीं भेडिये की लाश पड़ी हुई थी कहीं पर फौजी की ये सब काफी भायानक मनजर था जिसे देखकर वो सारे फौजी समझ गये जो की प्लेन से उत्रे थे की मामला बहुत खराब हैं उन्होंने सारे जो घैल फौजी जो तीन बचे थे उन्हें रसी के जरिये प्लेन तक पहुँचाया और जो भेडिये थे उन पे कई ताबड तोड गोलियां चलाई जिसकी वज़ा से वो भेडिये मारे गये जब पूरी दुनिया में ये बाद फैली कि कैसे फौजीयों ने आदम खोर भेडियों को मारा तो वो सारे फौजी जितने भी ऑपरेशन में थे वो सारे हीरो बन गये और सब को समानित किया गया मार्क को भी परमोशन दे दिया गया और उसके दो साथियों को भी लेकिन वो जो लड़ाई थी वो जो युद्ध था उन भेडिये मानवों के साथ में उस युद्ध ने मार्क और उसके दो साथियों को युद्ध का असली मतलब सिखाय था कि अगर युद्ध हो जाए और तुश्मन आपसे ज़्यादा ताकतवर हो तो आपको हार नहीं माननी है आपको अपनी आखरी सांस तक लड़ाई करनी है या तो आपको मरना है या तो आपको मारना है और इसी स्ट्राटेजी के तहट आज मार्क काफी बड़ी पोस्ट पर है लेकिन जब भी उससे पूछा जाता है कि आपने अपनी जिंदेगी में सबसे बड़ा काम क्या किया है तो वो गर्व से कहता है मैंने बेड़ी एमान वो को मारा है और अपने मरे हुए फौजीयों का बदला लिया है